नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज बात बिहार के एक ऐसे मुख्यमंत्री की जिसने चुनाव में कभी वोट नहीं मांगा। बिहार में हाल ही में विधानसभा का चुनाव समाप्त हुआ है। चुनाव के दौरान सियासी उठापटक खूब देखने को मिला, आरोप प्रत्यारोप का दौर भी खूब चला, लेकिन इस दौरान एक ऐसी बात भी थी जो लोगों को एक दूसरे से जुदा कर रही थी और लोकतंत्र को मजबूत भी कर रही थी। वह था अपने नेता के प्रति लोगों का अगाध प्यार। आज भले ही लोग अपने राजनेता के बारे में लोग यह कहते हैं कि वह अच्छा नहीं है, वह बुरा है, वह सिर्फ चुनाव के दौरान ही आता है, सिर्फ वोट मांगने के लिए आता है, लेकिन इन्हीं चुनावों में लोग आज भी बिहार के पहले मुख्यमंत्री श्री कृष्ण सिंह को याद करते हैं और कहते हैं कि श्री कृष्ण बाबू कभी वोट नहीं मांगते थे। लोग उन्हें प्यार से बाबू साहब कहकर बुलाते थे। उन्हें bihar kesari के नाम से भी पुकारा जाता था। इसके साथ ही उन्हें आधुनिक बिहार का शिल्पकार भी कहा जाता है। बिहार के पहले मुख्यमंत्री Shri Babu का जन्म सन 21 अक्टूबर अठारह सौ सतासी को Nawada जिले के खनवा गांव में हुआ था। बाबू कृष्ण सिंह का योगदान देश की आज़ादी में भी रहा। श्री कृष्ण सिंह Mahatma Gandhi के विचारों से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान Mahatma Gandhi ने गुजरात में साबरमती आश्रम में लगभग 340 किलोमीटर की पदयात्रा कर डांडी में अंग्रेजों को काले कानून को भंग किया था। गांधी जी के ही आह्वान पर उन्होंने मुंगेर में गंगा नदी को पार कर लगभग 100 किलोमीटर की लंबी कठिन पदयात्रा कर गढ़पुरा में दुर्गा गाछी में अपने सहयोगियों के साथ अंग्रेजों के काले कानून को तोड़ा था। इसी दौरान उनके शरीर पर नमक के खौलते पानी से जल गया था, लेकिन उन्होंने हार नहीं माना। इसी नमक सत्याग्रह के बाद Mahatma Gandhi ने उन्हें बिहार का प्रथम सत्याग्रही कहा था। Shri Babu 1946 से लेकर 1961 तक प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे। बिहार में औद्योगिक क्रांति के लिए आज भी लोग Shri Babu को याद करते हैं। उन्हें लोग आज भी आधुनिक बिहार का शिल्पकार कहते हैं। उन्हें करीब से जानने वाले बताते हैं कि Shri Babu उसूलों से कभी कोई समझौता नहीं करते थे। बिहार में जमींदारी प्रथा खत्म करने में उनका बहुत बड़ा श्रेय था। Shri Babu उन्नीस सौ सत्तावन में शेखपुरा जिले के बरबीघा से चुनाव लड़े थे। उनके चाहने वाले चुनाव की तैयारियों में जुटे हुए थे, लेकिन Shri Babu ने अपने सहयोगियों को साफ-साफ कह दिया था कि इस चुनाव में वह जनता से वोट मांगने नहीं जाएंगे। अगर मैंने काम किया होगा या जनता मुझे इस लायक समझेगी तो मुझे वोट देगी, मुझे अगर उस लायक नहीं समझेगी तो वोट नहीं देगी। उनके बारे में उनके करीबी बताते हैं कि Shri Babu सीएम रहते हुए जब अपने गांव आते थे तब अपने सुरक्षा कर्मियों को बाहर ही छोड़ देते थे। सुरक्षा कर्मियों को से वो कहते थे कि वह मेरा गांव है, वहां मुझे कोई किसी से खतरा नहीं है। लोग आज भी अपने पुराने किस्से को याद करते हुए कहते हैं कि लोगों के लिए वो एकदम से सुलभ थे। गांव के लोग उनके बारे में कई तरह के किस्से और कहानियां आज भी लोगों को सुनाते हैं। बिहार की राजनीति में उस समय Shri Babu और अनुग्रह नारायण सिंह की दोस्ती भी खूब चर्चा में रही। दोनों के बीच में दोस्ती के बारे में कई किस्से मशहूर हैं। अनुग्रह नारायण सिंह और Shri Babu की सरकार में उप मुख्यमंत्री और वित्त मंत्री भी रहे थे। लेकिन उन्नीस में इस दोस्ती में दरार आ गई। उन्नीस के बिहार विधानसभा चुनाव के बाद के बी सहाय के लोगों ने दोनों के बीच में विभेद डालना शुरू कर दिया। लेकिन इसके बाद जब वह विधायक दल के नेता चुने गए तो अनुग्रह बाबू ने गले मिलकर रोए। उस वक्त अनुग्रह नारायण सिंह ने कहा था कि वह कुछ नासमझ लोगों के चक्कर में फंस गए थे। श्री कृष्ण सिंह भारत के अखंड बिहार राज्य के प्रधानमंत्री व प्रथम मुख्यमंत्री थे। स्वतंत्रता सेनानी व उनके सहयोगी डॉक्टर अनुग्रह नारायण सिंह उनके मंत्रिमंडल में उप प्रधानमंत्री, उप मुख्यमंत्री व वित्त मंत्री के रूप में आजीवन साथ में रहे। उनके मात्र 10 वर्षों के शासनकाल में बिहार में उद्योग, कृषि, शिक्षा, सिंचाई, स्वास्थ्य, कला व सामाजिक क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य किया। उन्होंने आज़ाद भारत की पहली रिफाइनरी बरौनी ऑयल रिफाइनरी, आज़ाद भारत की पहली खाद कारखाना सिंदरी व बरौनी रासायनिक खाद कारखाना, एशिया का सबसे बड़ा इंजीनियरिंग कारखाना भारी उद्योग निगम यानी कि एच ई सी हटिया में बनाया, जो अब की झारखंड में है। देश का सबसे बड़ा स्टील प्लांट सेल जो कि बोकारो में है, अब झारखंड में यह है। बरौनी डेयरी एशिया का सबसे बड़ा रेलवे यार्ड गढ़हरा, आज़ादी के बाद गंगोत्री से गंगा सागर के बीच प्रथम रेल सह सड़क पुल यानी कि राजेंद्र सेतु पुल जिसे आज हम कहते हैं, इसका भी निर्माण श्री कृष्ण सिंह ने ही करवाया था। कोसी प्रोजेक्ट, पूसा व सबौर का एग्रीकल्चर कॉलेज, बिहार इंस्टीट्यूट, भागलपुर विश्वविद्यालय, रांची विश्वविद्यालय, रांची विश्वविद्यालय आज झारखंड में स्थित है, जैसे अनगिनत उदाहरण उनके नाम से जाने जाते हैं। उनके शासनकाल में संसद के द्वारा नियुक्त फोर्ड फाउंडेशन के प्रसिद्ध अर्थशास्त्री श्री एपेलबी ने अपनी रिपोर्ट में बिहार को देश का सबसे बेहतरीन शासित राज्य बताया था और वह बिहार को देश का दूसरा सबसे बेहतर अर्थव्यवस्था वाला राज्य बताया था। अविभाजित बिहार के विकास में उनके अतुलनीय, अद्वितीय और अविस्मरणीय योगदान के लिए बिहार के श्री Shri Babu को आधुनिक बिहार का निर्माता के रूप में जाना जाता है। अधिकांश लोग उन्हें सम्मान से यानी कि श्रद्धा से बिहार केसरी और Shri Babu के नाम से संबोधित करते हैं। आने वाली पीढ़ियां भी बिहार केसरी को सदा के लिए याद रखेगी। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही विभूतियों के बारे में जानने के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।